चोपड़ा एजुकिस न्योटूब चैनल पर मैं हरसा ही चोपड़ा आपका हर्दिक स्वागत करता हूँ मेरे प्यारी बच्चो MBBS, BDS, BSC, Nursing के लिए MCC का सेडूल जारी हो चुका है तो मैं आपको यहां पर round wise सेडूल बता देता हूँ तो first round का जो सेडूल रहेगा वो इस परकार से रहेगा 11 अक्टूबर 22 से 17 अक्टूबर 22 तक registration होगे 24 पिलिंग होगी 14 अक्टूबर से लेके 18 अक्टूबर 22 तक इसके बाद में verification documents का 718 का रहेगा यह MCC का ही internal work है वो अपने आप करेंगे इसमें इसके बाद में sheet allotment का process 19 अक्टूबर 22 को रहेगा result 21 अक्टूबर को आजाएगा और reporting 22 अक्टूबर से लेकर के 28 अक्टूबर 22 तक इसमें reporting टाइम रहेगा अभी second round के schedule की बात करें तो second round का registration 2nd November 22 से 7th November 22 तक रहेगा twice filling third से लेकर 8th November 22 तक रहेगी इसमें इसके बाद में verification का जो internal का हम MCC का वो 7th से 8th November को रहेगा processing seat allotment का MCC का जो work है वो 9 और 10 November 22 तक रहेगा result 11th November 22 को second round का आ जाएगा इसके बाद में जो reporting date होगी वो 12 से लेकर 18th November 22 तक रहेगी इसके बाद में मोपप round का schedule इस प्रकार से रहेगा registration 23rd November से लेकर के 28 November तक रहेगा choice filling 24 से लेकर 29 November तक रहेगी जो verification है वो 28 से 29 और result processing का 30 November से 1st December इसके बाद 3rd December को result आ जाएगा मोपप का reporting 4th December से लेकर के 10th December 22 तक रहेगी इसके बाद में stay vacancy round का जो schedule रहेगा वो schedule रहेगा seat allotment का जो process रहेगा वो 12 से 13 December रहेगा result 14 December को आ जाएगा और reporting 15 से 20 December तक होगी इसमें तो ये 20 December तक complete हो जाएगा admission MBBS, BDS और BSC nursing के लिए MCC का state का एक दो दिन का समय इसके बाद में और दिया जाता है यानि कि 20 December के बाद में 25 या फिर 31st December ये MBBS, BDS और BSC nursing के course की last date रहेगी इसमें तो ये पूरा schedule है MCC का state का इसके सासात होता जाएगा पहले MCC का first round होगा फिर state का first round होगा MCC का second round होगा फिर state का second round होगा इसके बाद में mop up होगा MCC का और उसके बाद में state का mop up होगा और MCC का stay होगा और फिर state का इस परकार से ये counseling आगे चलती रहेगी तो ये schedule जारी हो चुका है आप अपने planning कर लें किस परकार से आपको choice fill करनी है उसकी तैयारी अभी से कर लें registration वगरा जैसे ही start होंगे वो date अलड़ी आपको पता लग गई है 14th October 22 है तो आप समय से registration कर दें इसमें अगर आप counseling के बारे में और ज्यादा जानकारी चाते हैं तो हमारी book download कर सकते हैं इस video के description box से या फिर हमारी website www.chopdaeducation.in से इसको download कर सकते हैं जैसे ही आप download करेंगे हम आप से संपर्क कर लेंगे इसमें मैंने वो जानकारी दे रखी है जो आपको जरूरत है इसमें 2022 में कैसे आपको 24 फिल करना है उसके बारे में भी बता रखा है सब कुछ समझा रखा है ये book आपके लिए काफी helpful रहेगी तो मिलेंगे नई update के साथ नए वीडियो में तब तक के लिए जैसिन